नमस्कार, Puspa's Kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बर्फ़ी की रेसिपी लाई हूँ। ये बर्फ़ी आप मुंह में देने से ही घुल जाता है, इतना स्वादिष्ट होता है खाने में। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। गैस में मैं एक पैन बिठाऊंगी लो फ्लेम में और उसमें मैं आठ पीस इलायची देकर इलायची को ऐसे चलाते हुए तीस सेकंड के लिए भून लूँगी। इलायची को भून लेने से इलायची पाउडर आसानी से बन जाता है। अब मैं यही पैन में 300 ग्राम मूंगफली दे दूँगी। मूंगफली को पहले साफ कर लेना है, लेके अच्छे से पोंछ लेना है। लेके अब मैं लो गैस में कंटिन्यू चलाते हुए मूंगफली को भूनूंगी। देखिए मूंगफली कितनी आसानी से छिलका उतर रहा है। मूंगफली का जब आसानी से छिलका उतरने लगे तब आप जानिएगा जो आपका मूंगफली भुना हो गया है। मूंगफली भूनने में मुझे आठ मिनट टाइम लगा है। अब मैं मूंगफली को एक थाली में ठंडा करने के लिए रख दूंगी। देखिए मूंगफली ठंडा हो गया है। मूंगफली का छिलका अलग कर देना है। करके अब मैं मिक्सी के जार में दे दूंगी। दे के दरदरा पाउडर पहले बना लूँगी। देखिए दरदरा पाउडर बन गया है, मैं दिखा दूंगी। देखिए अब मैं इसमें दो सौ एम एल दूध दे दूंगी। दे के अब 300 ग्राम मूंगफली यूज़ कर रही हूँ, उसी लिए डेढ़ सौ ग्राम मैं यहाँ शक्कर यूज़ कर रही हूँ। डेढ़ सौ ग्राम शक्कर दे दूँगी। दे के इसका फाइन पेस्ट बना लूँगी। एकदम फाइन बनाना है पेस्ट को। देखिए फाइन पेस्ट बन गया है। अब मैं पैन में एक चम्मच देसी घी दे दूंगी। घी दे के अच्छे से पैन में फैला दूंगी। ऐसे फैला देना है। दे के अब जो बैटर तैयार करी थी उसको दे दूंगी पैन में। दे के इसको लो गैस में पकाऊंगी। कंटिन्यू चलाते रहना है, नहीं तो नीचे से जल जाएगा, बर्फ़ी अच्छा नहीं बनेगा। देखिए शक्कर से पानी छोड़ रहा है, उसीलिए बैटर और पतला हो गया है। देखिए ऐसे चलाते रहना है चारों साइड से, पैन में नहीं चिपकना चाहिए। अब मैं इसमें 50 ग्राम मिल्क पाउडर दे दूँगी। आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो। देखिए, अब चम्मच के मदद से इसको अच्छे से मिक्स करना है, दबा दबा के ऐसे, क्योंकि बैटर गरम था, उसमें मिल्क पाउडर दी हूँ, उसीलिए दिख रहा है ऐसे। इसको दबाते हुए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब तक कि ये आटे का डो जैसा नहीं बनता, तब तक इसको पकाना है। इसमें 10 मिनट टाइम लग जाता है और कंटिन्यू चलाते रहना है। ये बर्फ़ी बहुत स्वादिष्ट बनता है। कम से कम खर्च में आप आसानी से बहुत टेस्टी बर्फ़ी बना सकते हो। देखिए, अब मैं इलायची पाउडर दे दूँगी। इलायची पाउडर को भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब भी आप इलायची पाउडर बनाएं, इलायची को ज़रा सी गरम कर लीजिए, उससे इलायची पाउडर बहुत अच्छा आसानी से बन जाता है। अब मैं मिक्सर को ज़रा सी चेक करूँगी जे ये सही बना है कि नहीं। मिक्सर को अच्छे से ठंडा कर लूँगी, गरम गरम में हाथ नहीं देना है। देखिए, अब मैं हाथों में ज़रा सी घी लगा के देखूँगी ये मिक्सर का डो बन रहा है कि नहीं। देखिए, गोल आकार दे दे रही हूँ, इससे बन रहा है। और थोड़ा पकाना है और एक मिनट के लिए मैं पका लूँगी। कंटिन्यू चलाते रहना है और गैस का फ्लेम ज़रा सी भी ज़्यादा नहीं कीजिए, एकदम लो गैस में ही इसको पकाइए। देखिए, अब मैं गैस को बंद कर दूँगी और जो थाली में मैं डो को रखूँगी उसमें अच्छे से घी लगा लूँगी, नहीं तो ये चिपकेगा। देखिए, अब चम्मच की मदद से इसको ऐसे चलाते हुए ठंडा कर लूँगी। ऐसे ठंडा हो गया है। अब मैं एक प्लास्टिक के ऊपर ज़रा सी घी लगा लूँगी। मेरे पास बटर पेपर नहीं है, उसीलिए मैं प्लास्टिक यूज़ कर रही हूँ। आपके पास बटर पेपर हो तो आप बटर पेपर में भी इसको यूज़ कर सकते हो। ऊपर से ऐसे फैला दूँगी चम्मच के मदद से और ऊपर से एक प्लास्टिक लगा लूँगी, फिर से हाथ में नहीं चिपकेगा। फिर मैं हाथ से भी इसको अच्छे से फैला लूँगी। फैला के अब मैं बेलन के मदद से इसको बेल के चारों तरफ से एक समान मात्रा में बेल। अब मैं प्लास्टिक को हटा के चम्मच के मदद से देखिए चारों तरफ़ से चौकोर कर लूँगी। जितना हो सके इसको चौकोर कर लेना है। करके फिर से मैं बेल के समान एकदम चारों तरफ़ से समान हो ऐसे बेल लेना है। इसको ऐसे घुमा के ये तरफ़ भी बेल लूँगी। इससे बर्फ़ी का चारों तरफ़ एक समान मात्रा में होगा। देखिए, अब मैं इसको ऊपर का प्लास्टिक हटा दूँगी। हटा के मेरे पास अब मैं दिखने में अच्छा लगने के लिए ऊपर से मैं सिल्वर पेपर दे दूँगी। सिल्वर पेपर आसानी से मार्केट में मिल जाता है, ये ज़्यादा महँगा भी नहीं होता है। देखिए, चारों तरफ़ से दे दूँगी, कितना अच्छा मार्केट जैसा दिख रहा है ना। अब मैं एक घंटे के लिए जमने के लिए रख दूँगी। मैं बाहर में ही रखूँगी, आप चाहे तो फ्रिज में भी रख सकते हो। देखिए, अब मैं किनारे काट दूँगी। देखिए, बर्फ़ी का शेप में आप जैसा भी पसंद करें आप काट सकते हो। देखिए, बर्फ़ी बन गया है, बहुत स्वादिष्ट और अच्छा बना है। आप लोग भी बनाइए, बनाकर खाइए और आपका अनुभव Puspa's Kitchen में शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।